ये बाई देखो सब जगह लोकल फार्मर्स की तरब से दुकाने लगाईगे ये खाने पेने की कचोरी समसे कि यहां बच्चे-बुज़ुरु के भूमने आते हैं वो इन में बैट करके खेतों के बीच से भूमते हैं तो इसको आप चला सकते हूं इस कोड को सेन करो और फिर ये चालू हो जाता है वैसे बच्चपन में तो चलाया होगा ये चलाने का प्रियास चल रहा है इन बालकों की तरब से वाई गजब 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 दोड़ करके आया हूं यार ये ये मोमेंट आपको दिखाना था मुझे ये दवाई डालने वाली उन्न तकनीक बाईसा को बदो को अब बालने हो फ्सक्शन अप्मा ज्सका तो तो न्हां प्राष्रॉटर है वालन न्या हां यार ये लोया संब NAT premium का ये है करलाा हूं बालनेना कामाइ नहां पड़िंद थो बितना गोड़मेंट नहां भरायरी है हालो हान थार यहां लोण मनें ए oo क्सम आणतर हमस्कार दोस्तों मैं हूँ निरंजन और अभी हूँ छॉंग्छिंग चाइना के चॉंग्छिंग सहर में और अभी किस चीज के लिए दिखाने लाया हूँ वह है कि मेरे पिछे जिस चीज को देख सकते हो यह थेंफू एग्रो एक्सपो पार्क इंक्यूबेशन सेंटर जिस किसानों को समरीद कैसे किया गया है यहां बहुत सारे चीज आपको देखने को पड़ रहे हैं कि यह थो बहुत सारे बड़ी बिल्डिंग है साथ में यहां कैसे पहुंचे आप यहां कैसे आ सकते हो और यहां किस तरीके कि यह गजब-गजब एक्टिविटी हो रही है और नहीं आ रहे हैं तो वहां देखे बहुत सारे लोग है वह यहां क्या कर रहे हैं और यह जो चाइना का नया साल है उसका खिसानी से क्या संबंद है यह सारी चीज़े मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताऊंगा और अभी देखे उधर भी बहुत सारी एक्टिविट कर दिया जाए ना तो किसानों की आये हैं वास्त में लाजवाब हो जाएगी यहां देखे यह स्कूटर लगे हैं क्या मस्त स्कूटर है लेकिन यह किसानों के लिए है स्पेशली जो यहां बच्चे-बज़रों के घूमने आते हैं वह इनमें बैठ करके खेतों के बीच से उनका एक अरग अनुबव उनको मिलता है और अभी हमारे लिए ही हो जो हमारे दोस्त है है स्कूटर को स्कैन कर रही है इसके कोड़ लगा होता है दोस्तों यह कोड है अब खुद इसको आप चला सकती हूं उसके नघौन करो और पिर यहां से इसका रिच मिश्क्श अर effectively है किस तरीके से यहां पर किसानी का साथ में इसको इंजोई किया जाता है यहां के महौल को यहां शड़क के सी अब वह दिखाऊं भाई दोस्तों के बीच से किसानों के किए सड़के बनाएगी है। देखिए दोस्तों यहां पर ट्रिपल ला survive की यह किसानों के लिए कि सशारे से האל को बड़ा जा सकहा फिल्ग है अभी हमने यहां पर खाना घाए था को ह गाना घा कि सानों के तरफ से यहां पर खाने का अरेंचमेंट होता है कि उनकी को बढ़ा चा सेके और यह जितने भी इदर यहां सेंटर बने होए नहीं यहां पर इसमें रिसर्च करके खिसानों के लिए किस तरीके से नई क्रोप को विकसित किया जाए किस प्रकार से उस क्रोप के अंदर बहतरी प्रोडक्शन किया जाए वो सारी चीज़े यह गौवर्मेंट की तरफ से किया जाता है यह दोस्तों देखे इधर आपको कुछ बड़िया डिजाइन की वही चीज़े भी मिलेगी जो खिसानों के लिए जो फल फ्रूट खरीदने को भी मिलते हैं साथ में और क्या-क्या विसेशता हैं वो भी मैं आपको step by step दिखाता जा रहा हूं दोस्तों यहां पर ऐसा नहीं है कि आपको केवल परियटक ही मिलेंगे आपको सुरक्षाक का भी पूरा इंतजाम होता है साप सपाई का भी पूरा ध्यान होता द किसान लोग है यह देखी इन्होंने भी एक स्टॉल लगाई है जिस पर आपको नए साल के कुछ आमान है जो किसानों के द्वरा से हैंडमेड बनाएं वह आपको देखने को मिलते हैं यहां जो पिलर दिखाए पड़ रहने इनके अंदर स्पीकर लगे हैं दोस्तों और इतना फूल रहता है उसमें लोगों के लिए मतलब आपको वेटिंग लिस्ट लगी रहती है सब चीजे केमरे के निगरानी में होती है ऐसा नहीं कि कुछ भी आप कहीं भी कर दो यह बहुत ही शुंदर व्यू है यहां आप अगर आंखों से देखो आज तो आपको के लाज यहां पर लोग बैठ करके चाय पी सकते हैं और अपना शमय व्यतित कर सकते हैं कितना खूब शुरत है दोस्तों आप भी देखो इसको आपको क्या विचार आता है आपका कहां से वीडियो देख रहे हो किसानी से समंदित अगर व्यक्ति हो आप तो मुझे कमेंट करके बता हैं और आकर के फिर आराम से यहां पर देखे इमर्जेंसी कॉंटेक्ट नमर ही बस यहां बटन दबाओ और आपको डारेक्ट पुलिस से बात हो जाएगी आपकी वैसे तो आप कैसे भी पुलिस से बात कर सकते हो करनी होने पर लेकिन यहां पर बटन दबाके भी डारेक्ट भी लगी हुई है तो जो इसके अंदर आप उपर की तरफ जाते हो और वहां खड़े होते तो आपको एक बहतरीन व्यूज़ आता है यहां आज पास को कितना गज़ब व्यूज़ होता है और यह भाई यह देखो यहां का एक्सपो सेंटर और इसको देख करके भाई मैं तो ना ऐसा आनंदित का अनुबह कर रहा हूं कि किसानों के लिए यहां पर बहुत बहुत बहुतरीन व्यवस्ता की गई है और आगे कुछ ना चीजे दिखाऊंगा जिनको देख करके आप भी बड़े चकित होंगे जो रोचक की गई है और लोगों को यह बहुत ही फोटोज खिंचाने का अकर्शन का विसे बनावा है लोगों के बीच में देखे उस तरफ कुछ जैसे फूलों की फूल गोबी की तरफ कुछ ऐसा कुछ है लेगिन वह लोग उसे फोटोज खिंचा रहे है बहुत ही बहतरीन को यहां बहुत है यहां यहां परेका ना कै raviner के मारे में अपर यह एवा ड़ Sehr आप मॉटार कि अब appreciation का मॉट घटा पास को कि लेगिन का विया सकते हैं यह क्यों घरो आप पास बनाठी जाने hen s अजय को बाइब दोस्तों यह देखो भाई यहां जो कुछ भी आपको दिखाए पड़ रहा है बहुत ही खुप रहता है इस तरफ आपको नाइचा की दुकान मिलते हैं जिसे बोलते हैं दूद वाली चाय पिने की दुकान और इसके अलावा यह इस टोल्स जितने भी लगए इसका किसी बाहर वाले से यहां कोई संबन नहीं है तो यहां देखे यह वी एक लोकल फार्मरी है उनकी तरफ से यह दुकान है इधर जो लोकल फार्वर है यह कुछ बेच रहे हैं जिनके कुछ प्रोड़क्त्स यहां पे है चाज समातं शिदा रो ना र्रो ना रा थकहो इनसे भी मैंने पूछा भामनई गानार्षा ये देखे जो यहां के लोकल किसान लोग हैं इन्हों ने कुछ प्रोडेक्टर्ट्स बनाएं वो दिखाता हो आपको ये प्रोडेक्स के प्रोडेक्स उनों देखने को मिलता है और यहां खाने पिने की पूरी ववस्ता है बैठने की या जोपड़िया टाइप की ताकि लोग बढ़ियासे यहां आकर आपना समय बिता सके और यहां के जो लोकल लोग ना उनको यहां एक मेले जैसा महुली प्रवाइड करवा रहे हैं और यहां वास्तों में मज़ेदार विए यहां पर आपको जो आलू है यह तले इस तरह आपको फ्रूट की सोप भी देखने को मिल रही है बहुत सारे लोग यहां पर आयो हैं ने केवल यहां के बलकि दूसरी जिगह कि लोग नीचे बैठ करके बड़ी आराम से चाय वाय पीते हैं और सब कुछ करते हैं इस तरह का भी पूरा व्यू इसी तरीके का दोस्तों एक बात है कि चाइना ने विकास तो किया लेकिन विकास के साथ साथ अपने कल्चर को इन्होंने बचा के रखा वह बहुत ही बहुत ही होगे तो लोगों की कमी नहीं होती है यहां बहुत सारे चुछने भी होग आये हैं यह सब लोग बाहर से आए हैं कि कैरे यहीं के ओवल इस टारीके से यह पे ईनुद तNंट साथ में चैनल मेंल वसक्तूल और मिल रहे हो वा एतना सोड़ृडे शर समय और धुबॉब और यहां ब्ढ़िय्क माँ यह सो यह जना का लोगो भी लगावा है दो एक्सपो की जगह है ना इस जगह का लोगो लगावा और यह देखे यहां पर बड़े वाले जो चाबलों इसको ताम ही बोलते हैं यह यहां के इसी तेको यहां जो जितना कुछ भी किसान लोग बनाते है ना उसके उपर यहां का श्वेसली लोगो लगता है उसके बाद में यहां के सारी जानकारी दी जाती है कि किस प्रकार से यह प्रोड़क्ट है इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें है वह सारी लेकिन यहां का जो त्यानफू एग्रोकल एक्सपो पार्क ना इसका इस पर लोगो जुरूर होता है तो यह सारी चीज़ें आपको देखने को वास्त में वह भी भूती लाजवाब है दोस्तों हर चीज को यहां systematic systematic करके रखा है वास्त में government ने यहां भूती अच्छा initiative लिया है वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा दोस्तों पूरा वीडियो देखना है काम की चीज दिखाता हूँ innovative चीज दिखाता हूँ informative चीज दिखाता हूँ यहाँ पर देखी इतने मोटे-मोटे बड़े-बड़े गन्ये पड़े हैं तो आप यहां गन्या भी चुछ सकते हो गन्या का जूस भी मिलता है किसानों के जो इस तरीके की यहां जो एक्टिविटीज है कल्चरल को कल्चर को अपने किसानों के साथ जोड करके डेवलप्मेंट को किसानों के साथ जोड करके तकनिक को किसानों के साथ जोड करके और जो modernization है उसको किसानों के साथ जोड़ करके यहां उनकी आई को बढ़ाने का शाजन और उसका जरिया बना दिया गया है तो यह भाई मुझे चाइना में बहुत ही सुन्दर चीज लगी आप कोगे कि इतनी बड़ा क्यों कर रहा है बड़ा इसलिए कर रहा हूं भाई क्यो क्यों बढ़ा है बनभर व स्यूंग यS आपको यू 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 करके जो दिखाए पड़ रहा है ये तो है ड्रेगन की पीट इस तरीकों के इसे इनोंने इसको बनाया है और ये जो ड्रेगन जो नीचे नीचे जो लाल लाल कलर का दिखाए दे रहा है इसमें देखी ये है ड्रेगन का मूँ और ये जो लाल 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 इसका ये है पेट और इसको आगे चलके देखो वहां पहुंच देखो ये है ये है ड्रेगन की पहुंच जो उस होटल के प three-se heels just आन्य के और थोड़ा सा सूर्य निकल और निकली वो भिर तो पुछ ships ने इतना ला přिया का क्यार में इस लेड लॉप करते दोस्तों ताकि जो सहरों में बाश्रा थो जहाँ आएंगे तो उनको को अपनी स्ट्रेस बरी लाइफ है उससे निजाद मिलेगा शांति का अनुबह होगा और जो ग्रामिन लोग ना यहां के जो लोकल लोग है उनको यहां रोजगार का उसर मिलता है साथ में उनके लिए यहां पर बहुत सारी चीजे मिलती है ताकि जिसकी वज़े से उनकी इंक लगी हुए है उदर भी आप देख सकते हो यह डेकोरेशन के लिए यहां पर अलग तरीके की जो फोटोज है आपकी बड़ी आये तो यह फ्रेम यहां पर इन्होंने लगाया सामने देखो भई इस तरीके से चोटी-चोटी इलेक्टरिक गाड़ी आए बस आपको यहां पर कोड सकेन करना है इस गाड़ी को चलाना है तो यह गाड़ी अपनी नॉर्मल स्पीड से चलते है जिसकी वज़े से किसी का एक्सिडेंट भी या नहीं होता है शड़कों की वबस्ता देखो कितनी गजब सड़का आपको कैसा लगता है वो आप मुझे बता सकते हो कि आपके और यह भाई यहाँ पर गजब परीके से देकि बुजूर्ग दंपती यहाँ भी अपना समय विता रहे हैं और यह तो इस तरीके से क्या गजब बगजब कैसा लग रा है आपको बताऊ बहुति क्या सब जगे लोकल फार्मर्स की तब तरब से डुकाने लगाई गय कि खान पेने की कचोरी समसे की फोटो किटान ने खिंचने के लिए आकर्शन का यहां पर पॉइंट बनाओ है अब यह देखो भाई यहां पर जो चीज दिखाए पड़ रही ना यह गाड़ी यहां पर है पूरी ट्रेक्टर है यह एक साथ चलता है और फिर यह ना यह पूरी फार्म स्प्रिंग्लिंग का काम करदेगा दबाई वगरा देनी होते ना यह देखो भाई इसके अंदर जाते हैं और इस तरीके से इसको डिजाइन किया गया है सबसे पहले तो लोग अंदर जाने से पहले यहाँ फोटोज खिचाते हैं साथ मैं यह देखे यहाँ पर यह क्या कोई गेम चल रहा है जिसमें यह आंक बंद करके जाना होता है और उस गंडे के उपर टन के लिए बजाना होता है फिर लोग जाकर के ट्राइ करते हैं कि किस प्रकार से वो उसको क्या बजा पाएंगे या नहीं बजा पाएंगे तो यह देखे यहाँ इसकी एक्टिविटी देखने को मिल रही है और यह बच्चा अच्छे से इसने सक्सिच फूल हो गया तो यह एक जैसे इस से रेडी बोलते हैं न हमारे उसको यहाँ गुमाने का भी यह ववस्ता है किसान लोग है किस प्रकार से अपना सामान इधर से उधर लेके जाते हैं यह लकडी का यहाँ पर यंत्र बना करके इन्होंने दिखाया आप देखो किस प्रकार से यह यहाँ पर इस चीज को दिखा रहे हैं भाई आप देखो भाई मजा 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 इसको देखने के लिए कितनी भीड़ यहाँ आई है वो भी आप सोचो भाई अंदाज लगाओ क्या घजब तरीके से यह इसका व्यू दिखाते है और यहाँ पर आप इसकी अपने कल्चर को सुंदरता से सुंदरता से दिखा सके वो सब चीजे यहाँ पर दिखा रहे हैं चाहिजा उसको नहीं होने दिया यहाँ अपने कल्चर को बहुत अच्छी प्यार्यट्य मिली इस तब इनोने किस तरीके से यहां और यहां से घूम सकते हो कितने यहां पर देखेंगे दिखेंगेs जटने नीले जा सकते हुए यह तीनों उपर से आपको मैंने दिखाया था ना यह ववस्ता है और यह कितनी गजब के यहां हट्स बनी हुए सारा इनोंने यहां डेवलप्ट करके पूरा यहां व्यू भी दिखाया है यह देखे बहुत सारे किसान है ना वो सारे किसानों ने अपनी यहां पर स्पेशली दुकान लगा रही है हर तरीके का यहां सामान बैचा जा रहा है और यह सब किसानों ने अपनी तरब से दुकाने लगाई है यह यहां के लोकल लोग है तो इन्होंने भी यहां साग सबजी की सबकी जो अपने द्वारा यह कुछ बना सकते हैं उसके लिए य हुशे बढ़ता है दोस्तों तो इस प्रकार के मैं इंट्रेस्टिंग और इन्फोर्मेटिव जानकारियां आपको देता रहूंगा और इस चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करिए अपने किसानों के साथ दोस्तों के साथ सेर करिए और जो भी चाइना के यहां जितनी भी अक्टिविटीज होती है कल्चर इनका है और जितना कुछ भी भाई मैं सब कुछ आपको दिखाऊंगा बड़ी वीडियो में दिखाऊंगा डिटेल से इन्फोर्मेटिव दिखाऊंगा तो मिलते हैं इसी प्रकार से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद और सो धन्यवाद